हेल लो फैंटम मैं हूँ आपका दोस्क रजीटा ड्रागन बॉल की अल्टिमेट बैटल है आज का मेंट टॉपिक गोकू वर्सिस ग्रैंड प्रीस्ट क्या गोकू को भी ग्रैंड प्रीस्ट के लेवल तक पहुत सकता है कि वो ग्रैंड प्रीस्ट को फाइट में टक्कर भी दे सके अभी गेज़ आप से तो बिल्गुल नहीं फिलाल गोकू के पास अभी ओफिशली कोई फॉर्म नहीं है जिससे वो ग्रैंड प्रीस्ट को टक्कर दे सके चाहे वो मास्टर डाल ट्रान स्टिंक्ट हो गोकू की डॉफ फॉर्म अब तक की और वो भी ग्रैंड प्री तो ओफिशल ड्रागन बॉल सूपर में ऐसी कोई फॉर्म नहीं है जिसमें गोकू ग्रैंड प्रीस्ट के आगे खड़ा भी हो सके मतलब खड़ा तो हो सकते मतलब फाइट में अब भले ही गोकू अल्टरान स्टिंक्ट विद कायो के इन यूस करे या कुछ भी ग्रैंड प स्टोरी के हिसाब से इस चीज का कोई लेना देना तो नहीं है लेकिन वहाँ एक ऐसी फॉर्म है जो कि ग्रैंड प्रीस्ट को टकर दे सकती है मतलब याद रखना दे सकती है मैं इस चीज पे जोर स्लेर डाल रहा हूं क्योंकि हो सकता है अगर आप अब सूपर ड्रागन अब सुपर स्ट्राग फॉर्म है क्योंकि इस फॉर्म का यूज करके गोकु किट फु को डिफीट करता है और वो किट फु का लेवल तुम्हें पताईए जिन लोगोंने एपिसोर्स देखा है वो कितना ताकतवर है क्योंकि दो गौजिटा गौजिटा लिमिट ब्रेकर और गौजिटा सुपर सेयन ब्लू एवल्यूशन जिसके पास अल्ट्रा स्टिंट की और भी है वो भी किट फु को नहीं हरा पाते लेकिन कोकू यूनिवर्स ट्री की हेल्प से यूनिवर्स गौट ब्लू फॉर्म को हासिल करता है और किट फु को धूल चटा देता है तो इसी चीज से आप सभी लोग समझ सकते हो कि कितनी शक्तिशाली ये फॉर्म है तो अगर देखा जाए ओफीशली जो फैंस ने चीज़े नहीं बनाई है जो सिर्फ प्रोडक्शन में बन रही है उसमें यूनिवर्स गौट ब्लू जो फॉर्म है भाई वो ग्रैंड प्लीस इसको टकर दे सकती है और शायद जीत भी सकती है ये ज़्यादा होगे है ना अदब टकर दे दे वो ही काफी है लेकिन आप लोगों के दिमाग में एक चीज़ जरूर आई होगी कि मास्टर अल्टर अंस्टिंक्ट के टकर यूनिवर्स गौट ब्लू ले सकता है नहीं इसक तके fusion करने तो शायद Grand Priest का गला सूख जाए लेकिन Grand Priest Top 5 Fighters में से एक है और Grand Zenon के बाद सबसे जादा powerful अगर कोई है सभी Angels में जो सभी Angels का बाप है वो है Grand Priest और उसके पास बहुत जादा power है जैसे हमने Vies को ही देखा है कि उसके पास बहुत सारी शक्तिया है जैसे time को पीछे करना, Frieza को जिन्दा करना और यहां तक कि अभी हमने Vies को full power कभी नहीं देखा है मदब मैं देखना भी नहीं चाहता क्योंकि वो कुछ जादा हो जाएगा यार मदब Dragon Ball Universe खतम मदब उसके लिए Void में लड़ाई करनी पड़ेगी बट अभी तो officially कोई form ऐसी नहीं है Goku की यह क सबसे में चीज, Goku सबको सरपास कर देगा क्योंकि शुरू से ही Dragon Ball Z में भी Dragon Ball में जब वो छोटे से बड़ा होता है वो अपने सारे दुश्मनों की power को सरपास करता है फिर Dragon Ball Z में सारे Kai Oshino Supreme Kai को भी वो सरपास कर देता है Dragon Balls उपर में सारे Gods को सरपास कर गए यहां तक कि God of Dest Destructions को सरपास करके Angels की power को वो हासिल कर चुका है अब भाई Goku रूख जा लेकिन वो नहीं रूखेगा क्योंकि अभी Grand Priest और Omnic King की भी भाई गेम बजानी है उन्हें भी दिखाना है कि एक सेयन क्या कर सकता है और क्या नहीं बाकि आप लोगों को क्या लगता है मुझे comment section में ज जा रही है टेंशन मतलो chapters पे chapters अभी आते रहेंगे थोड़े delay होते रहेंगे कभी नहीं कभी होते रहेंगे तुम्हें पताया time के हिसाब से चीज़ होती रहती है तो चलो मुझे ज़रूर बताने कि आप लोगो को कोई video कैसी लगी video पसंद आई हो तो video को like करो उस like बटन को तब तक के लिए कामेहा मेहा